नमस्कार, स्वागत है आपका कसौटी बात ताऊ के साथ में। हमारे साथ आज केसी मलकानिया साहब, जो कि वरिष्ठ पत्रकार हैं और एक लंबा अनुभव उनका राजनीति को देखते हुए बीता है। मलकानिया साहब, आज कसौटी बात ताऊ के साथ में मैं जरा हरियाणवी अंदाज में कुछ समझना चाहूंगा कि ये JJP के साथ क्या कसौटी बात हो रही है। एक के बाद एक चार विकेट गिर गए और चार के चार बड़े नाम।
देखो, चुनावों से पहले भी BJP से JJP अलग थी, अलग अलग चुनाव लड़ा था। अब करीब करीब साढ़े चार पाँच साल इन्होंने सत्ता का भोग भोग भोगा, परंतु अब उनको लगता है कि JJP का अपना जो भविष्य है वो कोई साफ नजर नहीं आ रहा है।
हम्म
JJP अकेले तो सरकार बनाने के में स्वयं सक्षम नहीं है, परंतु BJP के साथ उनका समझौता टूट चुका है।
हम्म हम्म
तो अब वो कैसे चुनाव लड़े, किसके साथ चुनाव लड़े, उसे लगता है जो जो इनके विधायक हैं उनको लग रहा है कि उनका JJP में कोई भविष्य नहीं है, इसलिए वो किधर जाएं।
हम्म हम्म
तो इस समय कम से कम छह विधायक जो मंत्री भी हैं, विधायक भी हैं, और JJP के जो है वो पार्टी छोड़ चुके हैं। अब उनका किधर जाते हैं ये डिसाइड करना भी तो थोड़ा समय लगेगा, परंतु चुनावों की घोषणा हो चुकी है तो इतना समय सोचने के लिए भी नहीं है, क्योंकि चुनाव आयोग ने भी लगभग एक महीना पहले चुनावों की घोषणा कर दी।
हम्म हम्म
इसकी तैयारी में ना सरकार थी और ना ही विधायक थे।
हम्म
कहते तो सभी थे कि हम चुनावों के लिए तैयार हैं, परंतु अभी तो सरकार ये सोच रही थी कि आप हमारे पास एक महीना और है, हम और घोषणा करेंगे। और यहाँ तक थी कि अभी तो चुनाव के इसके पहले वो विज्ञापन नीति भी बना रहे थे कि एक महीने में किस किस को चैनलों को विज्ञापन देना है, कैसे अखबारों को देना है, कौन कौन से विज्ञापन देने हैं।
हम्म
और सेम डे ही चुनाव आयोग ने जम्मू कश्मीर के साथ जो है चुनावों की घोषणा कर दी। और तीन नवंबर तक तो विधानसभा का समय था, तीन नवंबर तक नई विधानसभा बननी थी, परंतु अब एक अक्टूबर को चुनाव रख दिए हैं।
हम्म
तो इसलिए समय की कमी भी है और BJP के पास भी सोचने के लिए भी समय कम है। और JJP जो है वो पार्टी छोड़कर लगता है कि कुछ विधायक तो उसको जो है वो BJP चुनाव ज्वाइन कर जाएंगे, क्योंकि उनका जो गठबंधन था या उनकी जो अपने नजदीकियां थी वो BJP के साथ थी। जैसे जैसे सरकार छोड़ी भी तो भी कुछ विधायक इस मूड में थे कि वो
मलकानिया साहब, दुष्यंत दुष्यंत के लिए कितनी बड़ी चुनौती है, क्योंकि कल मैंने दुष्यंत चौटाला का इंटरव्यू किया, जब मेरे साथ वो जुड़े थे, मैंने सवाल उनसे पूछा तो बड़े नपे तुले अंदाज में अपनी बात रख रहे थे कि जो भी होगा पता चल जाएगा, छह सात दिन का समय दीजिए, घोषणा हो जाएगी, रणनीति भी क्या है, मुद्दे भी क्या है। लेकिन अनूप धानक से लेकर रामकरण काला से लेकर ईश्वर सिंह तक अगर विकेट गिर जाते हैं तो इसका कोई जवाब है उनके पास?
बिल्कुल साफ नजर आ रहा है उनको, उनके विधायकों की JJP में उनका कोई भविष्य नहीं। पिछला चुनाव जब लड़ा था तो JJP के पास खोने के लिए कुछ नहीं था, पाने के लिए था, और JJP काफी जोर शोर से लड़ी थी और उसने लो और दूसरी पार्टियों को पीछे छोड़ दिया था। कांग्रेस के बाद मेरा ख्याल तीसरे नंबर पे ये पार्टी थी। तो इस प्रकार और बीजेपी के साथ मिलकर सरकार बनाई थी और उसमें जो थे उसमें दुष्यंत चौटाला में उत्साह भी था और उसको उस उत्साह का ये फायदा मिला कि उनको डिप्टी सीएम का पद मिल गया और उसके साथ साथ उनके विधायकों को भी अच्छे पद मिले। परंतु जैसे चुनावों से पहले JJP ने और भाजपा ने अपना गठबंधन तोड़ दिया तो उसका जो है नुकसान दोनों पार्टियों को सहना पड़ेगा, क्योंकि दोनों पार्टियों ने साढ़े चार साल मिलकर सरकार चलाई और मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के नेतृत्व में चुनाव लड़ा था और सरकार चलाई। परंतु चुनावों के नजदीक ऐसा लगने लगा कि अब जो लोकप्रियता है बीजेपी के मनोहर लाल खट्टर जी की वो समाप्त हो रही है, दस साल के जो तो सत्ता विरोधी लहर का भी असर होता है, तो इसलिए उन्होंने JJP के साथ नाता तोड़ने के साथ साथ मुख्यमंत्री ला मनोहर लाल जी को भी अलविदा कह दी और नायब सैनी जी को सत्ता में बैठाया। और उनको लगता है कि तीन चार महीने का समय है, इसमें वो घोषणा भी करेंगे, कुछ घोषणाओं को पूरा भी करेंगे, नौकरियां भी निकालेंगे, उसमें अपॉइंटमेंट भी करेंगे। परंतु एक महीना पहले जो चुनावों की घोषणा हो गई उसका जो है सेटबैक जो है वो बीजेपी का और सरकार को लगा है और JJP को भी इसका जो भुगतान है भुगतना पड़ेगा।
अच्छा, आपकी नजर में जो JJP से टूट रहे हैं लोग, आपको लगता है कि वो बीजेपी में ही जाएंगे या कांग्रेस की तरफ भी जा सकते हैं? क्योंकि कांग्रेस भी दावा कर रही है कि जमीन पर हवा तो कांग्रेस की।
देखो, कांग्रेस का जो है वो ग्राफ बड़ा है। कांग्रेस ने दस नौ में से पांच सीटें जीती है, नौ पे लोकसभा का चुनाव लड़ा था और उसने पांच सीटें जीती है, जबकि बीजेपी ने जो है वो दस में से पांच सीटें जीती है और पिछली बार उसकी दस में से दस सीटों में थी। इससे पहले पिछले चुनावों में पिछले पिछले चुनावों में सैंतालीस सीटें जीतकर भाजपा पूर्ण बहुमत के साथ सत्ता में आई थी, परंतु पिछली बार वो गिरकर चालीस सीटों में आ गई थी। तो उसको लगता है, भाजपा को भी लगता है और दूसरी पार्टियों को भी लगता है कि भाजपा का ग्राफ गिरा है और सत्ता विरोधी लहर भी है, तो इसका थोड़ा बहुत नुकसान हो सकता है बीजेपी के।
हम्म
और जो भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी है उनके हौसले बुलंद हैं लोकसभा चुनावों के बाद और उनको केंद्र का आशीर्वाद भी है, परंतु कांग्रेस में जो है वो आपसी फूट का जो है वो उसका थोड़ा बहुत खमियाजा भुगतना पड़ सकता है।
हम्म
परंतु जो विधायक है JJP के वो अपना देख कर जाएंगे कि JJP जाना है या बीजेपी कांग्रेस में जाना है या बीजेपी में जाना है, ये वो ने, अपने नेता को देखकर देखेंगे कि उनको कौन सा पसंद है, नायब सैनी पसंद है, भूपेंद्र हुड्डा पसंद है या शैलजा के साथ कोई बनती है।
हम्म हम्म।
तो टिकट का भी देखेंगे, अगर कहीं जाएंगे तो वहां टिकट मिलती है या नहीं, जीतने की संभावना है या नहीं, ये सारे जो दृष्टिकोण को अपने ध्यान में रखकर उसी हिसाब से वो पार्टी ज्वाइन करेंगे।
अच्छा, JJP के लिए, दुष्यंत चौटाला के लिए, दिग्विजय चौटाला के लिए, अजय सिंह चौटाला के लिए कितनी बड़ी चुनौती हो गई है, क्योंकि अब इसको भरपाई कैसे करें?
ये तो बहुत बड़ी चुनौती है, क्योंकि जिस तरह वो इन लोगों से टूटकर उन्होंने नई पार्टी बनाई थी और लोगों में उत्साह था, युवा नेता थे दुष्यंत चौटाला, और लगता था कि ये कुछ करेंगे, और किया भी उन्होंने, दस सीटें ले ली, इन लोगों को काफी पीछे छोड़ दिया, जो उनकी पार्टी थी उनको छोड़कर काफी आगे बढ़े हैं। इन लोगों की एक सीट आई थी। और इसी प्रकार जो दूसरी पार्टी है, छोटी पार्टियां थी या निर्दलीय थे, उनसे भी अच्छी सीटें ली थी, तो उस समय स्थिति अच्छी थी। परंतु अब जो लोगों को है वो JJP से मोह भंग हो चुका है, क्योंकि JJP ने बड़े बड़े वायदे किए थे और बाद में लास्ट मोमेंट में ये कहने लगे कि हमें सत्ता दो, हमारे पास सत्ता की चाबी नहीं थी, इसलिए हम अपने वायदे पूरे नहीं कर पाए। चाहे उन्होंने नौकरियों में आरक्षण की मांग की थी कि हरियाणवी को इतना परसेंट मिलना चाहिए, या पेंशन बढ़ाने की मांग की थी, और भी कई जो वायदे किए थे उनको पूरे नहीं कर सके। परंतु आप इस बात को मान सकते हैं कि आप सत्ता में भागीदार थे और आपकी सत्ता में चलती थी, आपका दबदबा था, तो इसलिए आप अपनी मांगे मनवाने में सफल हो सकते थे। परंतु सत्ता की भी मजबूरी होती है, आपको वायदे देखकर करने चाहिए। अब कौन आदमी आप पे, कौन वोटर इस पे विश्वास करेगा कि दुष्यंत चौटाला जो है वो मुख्यमंत्री बन जाएंगे और अब मुख्यमंत्री बनने के बाद वो अपने वायदे पूरे कर सकेंगे, क्योंकि अब जो क्षेत्रीय दल है उनका भविष्य बहुत धूमिल है और इसमें जो चुनाव में असली लड़ाई है वो भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के बीच में है।
ठीक बात है, लेकिन मैंने दुष्यंत चौटाला से कल जब ये सवाल पूछा तो उन्होंने कहा कि चाबी पहले भी हमारे पास थी, चाबी अब भी हमारे पास ही रहेगी। आपको लगता है ऐसा संभव है, दिखाई देता है? दूसरा सवाल इसी में जोड़ देता हूं कि उनका यह भी कहना था कि जो चुनाव के नतीजे होंगे वो मिक्स्ड होंगे और जो क्षत्रप पार्टियां हैं, क्षेत्रीय पार्टियां हैं, उनका प्रभाव होगा।
ये जो विधानसभा चुनावों में ये होता है, क्षेत्रीय पार्टियों का प्रभाव होता है, परंतु वो पार्टी इन लोग नहीं रही है जो चौधरी देवीलाल के जमाने में होती थी या ओम प्रकाश चौटाला के जमाने में। अब ये पार्टी दो फाड़ हो चुकी है। ये माना जा सकता है कि इसमें भारतीय जनता पार्टी या कांग्रेस दोनों को अगर बहुमत नहीं मिलता तो निर्दलीय जो उम्मीदवार होंगे जीत कर विधायक आएंगे वो, या क्षेत्रीय पार्टी कितनी सीटें जीत जाती है ये भी देखना पड़ेगा, क्योंकि जब भी पार्टी सरकार बनाती है तो वो अपना नफा नुकसान देखती है। अगर निर्दलीय ज्यादा उम्मीदवार जीत कर आते हैं और क्षेत्रीय पार्टियों के पास अगर एक दो तीन सीटें ही होती है तो उसमें जो है वो दबदबा निर्दलीय का, वो निर्दलीय को महत्व दे। परंतु अगर पिछली बार की तरह दस सीटें या पंद्रह सीटें ले जाती है JJP, जो जिसकी आशा बिल्कुल नहीं है, तो ये सत्ता की चाबी जो है वो मान सकते हैं कि इनके हाथ हो गई, परंतु मुझे लगता नहीं, क्योंकि इनलो भी है, अब चुनाव मैदान में इनलो भी होगी, आप पार्टी भी होगी, तो यहाँ JJP भी होगी, तो ये पार्टी एक क्षेत्रीय पार्टी जो है तो वो भी होगी, और निर्दलीय उम्मीदवारों की भी इसमें भूमिका होती है। कई जो उम्मीदवार ऐसे होते हैं वो पार्टी के नाम पर नहीं, अपने दम के नाम पर जीतते हैं, जो नेता का नेतृत्व है उसके दम पर जीतते हैं। तो इसलिए कई बार पार्टियां गौण हो जाती है और विधायक का जो व्यक्तित्व है वो बढ़ चढ़ कर बोलता है। तो इस प्रकार उनका देखा जाता है भाई इसने क्या काम किया है, हमारे काम आगे करा सकता है या नहीं करा सकता है, जनता उसी प्रकार वोट देती है। तो इस प्रकार यह समझा जा सकता है अगर JJP पांच सात सीटें ले जाए तो तो सत्ता की चाबी हो सकती है, परंतु इन लोग भी जोर लगाएगी और ये आप पार्टी भी जोर लगाएगी, तो अगर ये पार्टी में पांच पांच चार चार सीटें ले जाएंगी तो त्रिशंकु जब विधानसभा बनेगी तो इसमें कुंजी किसके हाथ होती है, चाबी किसके हाथ है, वो देखना पड़ेगा। परंतु लोग जो है वो समझदार है।
ठीक है मलकानी साहब, एक एक आखिरी सवाल, क्या आप अपने राजनीतिक अनुभव के आधार पर जो पत्रकारिता में रहते हुए आपने महसूस किया, आपको लगता है कि JJP नब्बे के नब्बे सीट पर कैंडिडेट उतार भी पाएगी और उतारेगी तो चूंकि बहुत सारे खर्चे भी होते हैं, सारी चीजें होती हैं, वो स्थिति दिख रही है?
नहीं, मुझे यार लगता नहीं इस बार जो है वो JJP की इतनी अच्छी स्थिति है कि नब्बे की नब्बे सीटों पे उम्मीदवार उतार पाए और उनमें से कम से कम टेन परसेंट भी जीत पाए, तो ये कठिन लगता है। आगे भविष्य के क्या बनता है तो ये देखना पड़ेगा, क्योंकि इन लोग भी इस बार जोर लगाएगी और आप पार्टी भी जोर लगाएगी और एक दूसरे के वोट भी कटेंगे।
हम्म
परंतु कांग्रेस में भी ऐसी संभावना है कि उसमें आप आपसी विद्रोह के कारण उनके भी आपसी वोट कटेंगे।
हम्म
तो इस बात ये संभावना है कि त्रिशंकु विधानसभा बनेगी।
बहुत शुक्रिया केसी मलकानिया साहब हमारे साथ जुड़ने के लिए और एक अच्छी चर्चा करने के लिए। JJP के हाथ में चाबी रहेगी या नहीं रहेगी ये तो भविष्य बताएगा, लेकिन फिलहाल उनके हाथ खाली होते जा रहे हैं, ये तस्वीर साफ तौर पर दिखाई दे रही है। एक के बाद एक कई विधायक मंत्री उनके साथ के अगर जाते हैं पार्टी को छोड़कर, जो कि मजबूत कड़ी थे, तो फिर वहां से जो कमजोर कड़ियां हैं उनका टूटना भी तय है। हालांकि रणनीति जरूर बना रहे होंगे दुष्यंत चौटाला, अजय चौटाला, कि आखिर कैसे जो मैनेजमेंट है वो बना रहे, ना कि उसमें बिखराव आ जाए, और इस मौके पर कम से कम उनके लोग उनके साथ को छोड़कर कहीं और न जाएं, ये प्रयास कर रहे होंगे। हालांकि अभी तक तस्वीर उनके लिए धुंधली दिखाई दे रही। नमस्कार।
धन्यवाद।